नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल वैदिक मैथ क्लासेश पर तो आएए शुरू करते हैं आज का टॉपिक मल्टिप्लाई टू डिजिट नाइटी नाइन नाइन हंड़र्ड नाइटी नाइटी नाइन जैसे नमबर के साथ हमने कैसे मल्टिप्लाई करना है तो आज हम दोनों और बराबर नमबर लेकर उनका मल्टिप्लाई करना सीखेंगे 99 से ज़ा 999 से अगली वीडियो में हम दूसरे नमबर बात करेंगे तो आएए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तो जैसे यहाँ पर पहले मैंने दो नमबर 13 लिया है तो बराबर इसके 99 यनि टू डिजिट नमबर दोनों हो लिये हैं तो सबसे पहले हमने क्या करना है 13 में से 1 माइनस कर देना है तो यह देखिए कितना आगया 12 आगया है अब इस 12 को 99 में से माइनस करना है और हमारा आणस्वर आ जाएगा तो पहले हम 99 में से 12 माइनस करते है 9 में से 1, 8 तो यह हमारा आणस्वर आ गया है 13 का 99 से मल्टिप्लाई तो ध्यान आपने यही रखना है दोस्तों कि दोनों और बरापर नमबर होने चाहिए तो यह 1,287 हमारा आणस्वर आ गया है तो देखने माली बात यही है कि हम अब यहाँ पर बरापर डिजिट लेकर दोनों और मल्टिप्लाई कर रही है आईए एक और अग्जामपल लेते हैं जैसे 26 को 99 से एक पर फिर मल्टिप्लाई करते हैं दोनों और बरापर नमबर लेकर तो पहले वाले स्टेप की तरह यहाँ पर 1 माइनस करेंगे तो 1 माइनस करने पर यह आ जाएगा 25 और 25 को पहले की तरह 99 में से माइनस कर देंगे तो देखिए पहले हम यहाँ पर 25 लिखेंगे माइनस करके और फिर इस 25 को सेकिंड स्टेप में 99 में से माइनस कर देंगे तो देखिए दोस्तों माइनस करने पर हमारा आंस्वर आ जाएगा nine में से five minus करना है four और ये seven तो ये हमारा answer आ गया है दोस्तों इस तरह देखिए one step में कितनी जल्दी multiply हो रहा है दोस्तों आपने अगर आप इसको करोगे तो tricks के द्वारा आप mind में ही इस multiply को कर सकते हैं बीना copy pen की सहाथ के भी इस multiply को आप कर सकते हैं आईए अब दोस्तों हम 3 डिजिट के साथ इस मुल्टिपलाई को करते हैं जैसे यहाँ पर मैंने 3 डिजिट नमबर 782 को 999 के साथ मुल्टिपलाई करना है तो step वही है दोस्तों पहले हमने जैसे इन दो नमबर वाले sum में किया है उसी तरह इसमें हम पहले 1 माइनस करेंगे 782 में से 1 माइनस करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे इसको और फिर इसको 999 में से माइनस कर देंगे तो यह माइनस करके हम देखते हैं 9 में से 1 8, 9 में से 1, 9 में से 7 2 तो ये हमारा आंस्वर आगया है 7,81,218 तो दोस्तो इस तरह हम कोई भी सम बहुत ही जल्दी टिक्स की द्वारा कर सकते हैं तो दोस्तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो इसको शेर जुरूर करना और लाइक भी करना चैनल को सब्सक्राइब भी करना है दोस्तो आपने तो यह जो सम मैं लिख रहा हूँ दोस्तो यह 4 नंबर का है यह मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूँ आपने इसको निकाल कर इसका आंस्वर कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है आने वाली वीडियो में दोस्तो हम बात करेंगे कि अगर एक साइड पर एक नंबर कम हो जैसे यहाँ पर तीन तीन नंबर है या दो दो नंबर है अगर यहाँ पर एक नंबर कम हो जाए तो उसका यहाँ पर भी इस तरह अगर एक नंबर कम हो जाए एक साइड पर थी नंब दिखने के लिए बहुत बहुत दन्यावाद चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए